हलो विवर्स मैं डॉक्टर एंजली मौर्या स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल आयरवेदा आरोग्यम में आज हम बात करेंगे महिलाओं में होने वाली सबसे कामन प्रॉब्लम स्वेट प्रदर, लिकूरिया या वाइट डिस्चार्ज की स्वेट प्रदर में थिक यानि काढ़ा, वाइटेस यानि सफेद या यॉलेस यानि पीला पन लिए हुए वेजाइनल डिस्चार्ज हो सकता है स्वेट प्रदर मुख्यत तीन प्रकार का होता है जिसमें पहला फिजियोलोजिकल या सामान्य वस्ता होती है जो इस्ट्रोजन इस्टुमलेशन के कारण होता है या डिस्चार्ज वेजाइना की इंफिक्शन से सुरच्छा उसके क्लीनिंग या सफाई तथा इस्ट्री लिवकोरिया ये पूर हाईजीन इवन बैक्टेरियल इंफिक्शन के कारण होता है तीसरा है पैरासिटिक लिवकोरिया जो ट्राइको मोनास वेजानलिस के कारण होता है इसमें जलन खुजली होती है तथा जागदार गाढ़ा सफेद पीला पन लिए हुए डिस पेट, कमर और पैरों में दर्द होना, वीक्नेश, ठकान या कमजोरी का होना, हेड़क, सिर में दर्द का होना, कॉंस्टिपेशन यानि कबज का बने रहना, आखों के नीचे कालापन, तथा वेजाइनल रीजन में इरिटेशन या इचिंग का होना पाय जाता है काजिस, कारण, हार्मोनल इंबैलेंस, हार्मोन का बैलेंस ना होना, पूर हाइजिन, सच्छता का ध्यान न रखना, कर्ब्स यानि कॉंस्टिपेशन का बने रहना, कुछ बिमारियां जैसे डाइबिटीज या खून की कमी सामाने ते कुछ हवस्थाओं में जैसे ओविलेशन, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, ब्रेश्ट फीडिंग, एवं सेक्सुल एरोष्ट के समय डिस्चार्ज होना सभाविक है प्रिवेंशन या बचाओ, प्रॉपर हैजेन या सचता का ध्यान रखना, सेंटेट सोप, डियोड्रेंट, स्प्रे जैसे प्रोड़क्ट का प्रयोग ना करें, बाथ, टब, बबल, बाथ से बचें, वेजाइनल रिजन की धुलाई, पानी से आगजे से पीछे की ओर करना चाहिए, होम रेमिडीज, घरेले उपाए, आमला बीज, चटनी लगवग एक चमच लें, उसमें चेनी आधा चमच, सहद आधा चमच, मिलाकर सुबस साम खाली पेट सेवन करें, दूसरी होम रेमिडीज है, नाक केसर चूर, एक चमच दूद में मिलाकर रात में लें, या तीसरी होम रेमिडीज है, सतावरी चूर, एक चमच दूद में मिलाकर रात में सेवन करें, चौथी होम रेमिडीज है, स्वटिका या फिटकरी चूर, लगवग एक चमच की मात्रा, एक लिटर पानी में घोल कर, सुबस साम वेजानल रिजन की धुलाई करें, इस तरह आपके लिए लाबकारी हो सकती है आईरवेदी कौसदिया प्रद्रांतक लो दोदो गुली सुबसाम चंद प्रभावटी दोदो गुली सुबसाम लोद्रासो बीस एमेल सुबसाम बराबर पानी में मिलाकर लेने से आपको निस्चितरूप से लाग होगा धन्यवाद